नाज़रीन, पीसीबी अपने मौक़िफ़ पर डट गया है। माइनस भारत Champions Trophy की तजवीज़ भी ज़ेर गौर है। Pakistan क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी Champions Trophy के लिए अपनी टीम ना भेजने के बीसीसीआई के फैसले पर सख्त मौक़िफ़ अपनाते हुए माइनस इंडिया फार्मूले पर गौर शुरू कर दिया। क्या ऐसा मुमकिन हो पाएगा और तारीख इस हवाले से क्या कहती है? सैयद याह्या हुसैनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, senior sports journalist. Welcome to show कहेंगे आपको। सैयद याह्या हुसैनी साहब, सबसे पहले तो यही सवाल है कि क्या ये मुमकिन हो पाएगा जिस तरह से माइनस इंडिया फार्मूले पर काम गवर्नमेंट कह रही है और फिर आईसीसी भी इस हवाले से क्या मुत्तफ़िक हो पाएगा, आ, क्या मुमकिन है ये?
ईशाल आपको और जुनैद आपको अस्सलाम वालेकुम। और ये जो सवाल आपने किया है कि आईसीसी Champions Trophy दो हज़ार पच्चीस जो कि अब सौ दिन से भी कम वक्त रह गया है
वालेकुम अस्सलाम।
हम्म
और भारत ने एक नया चुटकुला छोड़ दिया है और उन्होंने हमेशा की तरह हठधर्मी का मुजाहरा किया है, हमेशा की तरह उन्होंने जनाब वो किया जो वो करते आए हैं। और चैंपियंस ट्रॉफी में भारत की हुकूमत ने बीसीसीआई को आगाह कर दिया है कि उनकी टीम Pakistan का सफर नहीं करेगी।
हम्म
देखिए, बात दरअसल यह है कि अगर आपको याद हो दो हज़ार तेईस एशिया कप का टूर्नामेंट हुआ और Pakistan को भारत की वजह से जो है वो टूर्नामेंट को हाइब्रिड मॉडल के तहत करना पड़ा और टूर्नामेंट श्रीलंका में भी कराया।
जी हाँ,
उसके फौरन बाद आईसीसी वर्ल्ड कप होना था पचास ओवर का, लेकिन Pakistan ने उस वक्त ये बात नहीं की कि हाइब्रिड के तहत ये वर्ल्ड कप होना चाहिए।
हम्म
और Pakistan ने जो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल से मुआहिदा किया था पार्टिसिपेशन का, उन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, भारत में जाकर खेले एक ऐसे वक्त पर जब भारत ने एशिया कप Pakistan में आकर खेलने से इनकार कर दिया था।
हम्म बिल्कुल ठीक है।
अब आपका जो सवाल है कि क्या Pakistan भारत के बगैर आईसीसी Champions Trophy का इनेकाद कर सकता है, तो बहुत आसान है, बहुत आसान लफ्जों में मैं आपके सामने ये तजवीज़ रख सकता हूँ, ये बात रख सकता हूँ कि जब दो हज़ार तेईस वर्ल्ड कप भारत में हो रहा था और कहा यह जा रहा था कि जी Pakistan ने इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के साथ पार्टिसिपेशन मुआहिदे पर दस्तखत कर रखे हैं और अगर Pakistan भारत खेलने के लिए नहीं जाता तो Pakistan को उतने पैसे वर्ल्ड कप से नहीं मिलेंगे जितने Pakistan क्रिकेट बोर्ड को आ, खेलों की सालिसी अदालत में जाने पर जो है वो हर्जाने की सूरत में अदा करना होगा।
हम्म ठीक है, ठीक
तो
ठीक है।
है।
अब सेम ये फॉर्मूला भारत के ऊपर अप्लाई होता है। आ, भारत अगर ये प्ली ले रहा है कि जी Pakistan में सिक्योरिटी के हालात ठीक नहीं है, हम अपनी टीम को नहीं भेज सकते, तो अभी कुछ अरसे पहले उनके टॉप ऑफिशियल Islamabad आकर गए हैं, वो खुद बता दें भारत को जाकर के Pakistan की सिक्योरिटी कैसी थी, Pakistan की मेजबानी कैसी थी।
हम्म बिल्कुल।
और अब जबकि Australia, New Zealand, England, South Africa की टीमें Pakistan का दौरा कर रही हैं और मुस्तकबिल में भी ये सिलसिला जारी है, तो भारत कैसे पीछे हट सकता है?
हम्म
भारत को कोई वाज़ेह जवाब देना होगा कि जनाब ये मसला है, इसकी वजह से नहीं आए।
अच्छा अच्छा याया भाई, एक चीज़ एक चीज़ ये भी है कि भारत ने अभी तक रिटर्न तो हमें इन्फॉर्म नहीं किया, आईसीसी के थ्रू ही बताया गया है, लेकिन आपको तवक्को क्या है कि जय शाह की सदारत में कोई न्यूट्रल या मुनसिफाना फ़ैसला हो भी पाएगा? और अगर भारत की तरफ से कहा जाता है कि जी हमारी तो गवर्नमेंट ने हमें अलाउ नहीं किया और Pakistan भी किसी न्यूट्रल वेन्यू पे जाने से इनकार कर देता है, तो ये किसके ख़िलाफ़ जाएगा, कौन हर्जाना अदा करेगा, कौन जो लॉस होगा इस बड़े इवेंट के ना होने का वो अपनी जेब से तो आईसीसी नहीं भरेगा। फिर क्या हमारे ऊपर जुर्माना डाला जाएगा कि हम न्यूट्रल वेन्यू पे नहीं जा रहे, या भारत पे जाना डाला जाएगा कि वो Pakistan आने से इनकारी है?
देखिए जुनैद साहब, बात दरअसल ये है कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की जो हैसियत है इस वक्त किसी शादी हॉल के ज्यादा नहीं है। मैं आपको बता दूं, एक कठपुतली ऑर्गेनाइजेशन है जो वाज़ेह तौर पर आपको दिखाई दे रही है। आप कोई वेन्यू का इंतखाब करते हैं, शादी हॉल का इंतखाब करते हैं, शादी करने के लिए जाते हैं, वहां पर आप उनको पैसे देते हैं, उसके बाद आप अपने गेस्ट को बुलाते हैं, जो भी तोहफे ताइफ आते हैं वो आप लेकर जाते हैं, और उसके बाद जो है अगर आप चाहें खाना कहीं बाहर से करवा लें तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इस टूर्नामेंट का मेजबान है। और इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल अगर ये बात करता है कि जी भारत के पास बहुत रेवेन्यू है, भारत एक जो है वो मजबूत क्रिकेट बोर्ड है, तो देखिए भारत की मजबूती Pakistan के बगैर है नहीं।
बिल्कुल ठीक। हम्म
जो ये टीवी राइट्स के पैसे आते हैं अरबों डॉलर में, या फिर लोग मैच देखने के लिए आते हैं, वो सिर्फ भारत की टीम को देखने के लिए नहीं आते।
बिल्कुल ठीक है।
अगर Pakistan की टीम को यहाँ से माइनस कर दिया जाए
बिल्कुल ठीक,
अच्छा यह भाई, अगर हम देखें इससे पहले उन्नीस सौ छियानवे में ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़ ने श्रीलंका में खेलने से इनकार किया था, उसके बाद न्यूजीलैंड ने कीनिया और इंग्लैंड ने जिम्बाब्वे में खेलने से भी इनकार किया था।
फिर भारत अकेले खेल कर।
तो उस वक्त आईसीसी ने जो ना खेलने वाली टीम है उसके पॉइंट्स भी जो उसके मुकाबले मद्दे मुकाबिल टीम थी उसके पलड़े में डाल दिए थे। तो क्या इस बार भी आईसीसी का कोई ऐसा चांस आप देखते हैं, आईसीसी की जानिब से कोई इतने सख्त फैसले किए जा सकते हैं?
लेकिन इसमें थोड़ा सा फ़र्क मेरे ख्याल में ये भी है कि वो एक एक मैच था, ये पूरा पूरा इवेंट है, तो क्या ये प्रैक्टिकल होगा माइनस भारत?
जुनैद ईशाल ने सवाल किया और आपने जवाब दे दिया मेरे कहने से पहले। बिल्कुल आपने बजा फरमाया, क्योंकि वो टूर्नामेंट जो Pakistan, भारत और श्रीलंका में हो रहा था, जहां वेस्ट इंडीज और ऑस्ट्रेलिया ने कोलंबो का सफर नहीं किया, आ, बाकी मैचेस वो खेले।
हम्म
और आपने जो दो हज़ार तीन वर्ल्ड कप की बात की, वो सिर्फ एक मुल्क में नहीं हो रहा था, जिम्बाब्वे, कीनिया और जनूबी अफ्रीका में हो रहा था।
हम्म
तो वो ऑप्शन होता था कि वो अपने मैच छोड़ दें और उनके पॉइंट दूसरी टीमों को दे दिए जाएं।
बिल्कुल ठीक,
लेकिन भारत यहाँ पर कितने मैच खेलने से मना करेगा? यहाँ पर तो पूरा टूर्नामेंट ही Pakistan में हो रहा है, तो फिर आप उनको पूरे टूर्नामेंट से ही अलग कर दें।
बिल्कुल ठीक।
तो अब ये बड़ी डिफिकल्ट सिचुएशन है और जो सारा पैसा है वो Pakistan और इंडिया के मैच से ही जनरेट होना है। ऑस्ट्रेलिया, Pakistan, भारत, इंग्लैंड।
और कहा यह जाता है कि आईसीसी जो है वो बीसीसीआई के अंडर काम करता है, ये एक डमी आईसीसीआई है जो काम कर रहा है, तो क्या ये दुरुस्त बात है? आईसीसीआई इस बार कुछ भी नहीं बोल पाएगा? अगर हम अपना सख्त मौक़िफ़ अपना भी लेते हैं तो क्या आईसीसीआई इसमें कोई अपना किरदार अदा करेगा?
देखिए ईशाल, बात दरअसल ये कि मैं इससे पहले भी आपसे अर्ज कर चुका हूं कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की अपनी ना कोई हैसियत थी ना कोई है। ये तमाम क्रिकेट बोर्ड का मजमुआ है और क्रिकेट बोर्ड जो डिसाइड करते हैं वही होता है।
हम्म ठीक है।
आ, अब तक जो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल में टॉप ऑफिशियल थे उनका ताल्लुक गैर ममालिक से था, एशिया से उनका ताल्लुक नहीं था, और वो भी इस चीज की शिद्दत और हिद्दत को महसूस कर रहे थे और वो करीब नहीं जा रहे थे चूल्हे के, उनको पता था कि हाथ डालेंगे तो हाथ जल जाएगा।
हम्म
लेकिन अब सिचुएशन है कि अगले महीने जय शाह, जो कि अमित शाह भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी की हुकूमत में इंतहाई अहम ऑफिशियल हैं, उनके साहबजादे हैं,
जी।
हम्म
वो बीसी साथ इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की मेजबानी मेजबानी जो है वो सदारत करने के लिए जा रहे हैं।
बिल्कुल ठीक है।
लेकिन अब मसला यह है कि सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यह है कि भाई जब दो हज़ार पच्चीस की Champions Trophy Pakistan को अवार्ड की गई थी तो उसी वक्त भारत के सवाल कर लेता, उसी वक्त इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ये सवाल कर लेता, उसी वक्त इस ऑप्शन को लिया जाता है कि जी अगर भारत Pakistan नहीं जाएगा तो हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन क्या होगा।
हम्म बिल्कुल ठीक है।
तो ये चीजें अब मुख्तलिफ।
लेकिन याह्या भाई, इस बार लगता यह है कि इस वक्त भारत के पास कोई देने के लिए जवाज़ मौजूद नहीं है, क्योंकि कल हमारी भारतीय सहाफ़ी चंद्रशेखर से भी बात हो रही तो उन्होंने कहा कि क्योंकि इलेक्शंस होने वाले हैं, उन्होंने वोट भी हासिल करने हैं, तो यही एक मुद्दा है जो Pakistan का इमेज जो है वो ख़राब करके और यहाँ पर वोट हासिल किया जा सकता है, Pakistan और भारत की दुश्मनी जो है वो जाहिर करके, तो ये हो ही नहीं सकता कि भारत जो है वो Pakistan आए।
लेकिन एक चीज़ एक चीज़ इसमें यह भी आई है भाई कि सिर्फ क्रिकेट ही क्यों, कराटे हो, बॉक्सिंग हो या कोई भी और खेल हो, उसके लिए तो उनके खिलाड़ी आ जाते हैं, हमारे खिलाड़ी तो खैर हमेशा ही चले जाते हैं, तो फिर क्रिकेट को ही क्यों इस्तेमाल किया जाता है सियासत के लिए?
देखिए जो है बात दरअसल ये है कि जो काम भारत कश्मीर में कर रहा है और जिस तरह के पाना उन्होंने कब्जा किया हुआ है, जो दहशतगर्दी वो कर रहा है, भारत की हमें जरूरत नहीं है माजरत के साथ, भारत हमें सर्टिफिकेट नहीं देगा।
हम्म
हमें हमारी अपनी एक स्टैंडिंग है, दुनिया Pakistan को जानती है, Pakistan एक एटमी कुव्वत है, दुनिया Pakistan की अहमियत को, हकीकत को तस्लीम करती है, दुनिया Pakistan को जानती है, इस्लाम के नाम पर बनने वाला ये मुल्क है, तो भारत की हमें सर्टिफिकेट लेने की जरूरत है नहीं।
हम्म
हम तो सिर्फ खेलने की बात कर रहे हैं, अगर आप
हम्म
बिल्कुल ठीक,
नहीं आते तो कोई मसला नहीं है। लेकिन मसला जो जुनैद का सवाल है कि आप बाकी टीमों की बात करते हैं, देखिए भारत में इससे पहले भी मुख्तलिफ इवेंट्स हुए हैं और उन्होंने Pakistan की टीम को वीजा ही नहीं दिए।
ठीक,
हम्म
तो अब आलमी दुनिया को ये समझना चाहिए कि भाई भारत अगर Pakistan के साथ दोस्ती नहीं कर सकता, भारत अगर Pakistan के साथ पड़ोसी मुल्क होने का हक अदा नहीं कर सकता, तो इनको आलमी मुकाबलों की मेजबानी नहीं देना
नहीं
नहीं देनी चाहिए,
चाहिए। ऑन the अदर
मिलनी चाहिए ये,
बिल्कुल ठीक।
साइड जो आप बात कर रहे हैं कि क्रिकेट की बाकी खेलों के हवाले से, तो भाई क्रिकेट बिकती है, क्रिकेट को लोग देखते हैं,
हाँ
हम्म।
बाकी खेलों को आप नहीं कहते कि ये जी हॉकी स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी है, स्नूकर स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी है।
बिल्कुल ठीक बात।
क्रिकेट को लोग समझते हैं, जानते हैं, एशिया में क्रिकेट का एक मुकाम है, एक रंग है।
और क्रिकेट को लेके बहुत जज्बाती भी हैं।